Hi everyone welcome back to my channel Taramadhu Diaries blog. तो फ्रेंड्स जल्दी जल्दी तैयार हो रही हूँ और कहाँ जा रही हूँ वो सब मैं आगे ब्लॉग में आपको बताऊँगी। पर पहले मुझे ये बताइए, जो कि हर लेडी सुनना चाहती है कि मैं साड़ी में कैसी लग रही हूँ और यहाँ पर अपने बालों को थोड़ा सा ठीक ठाक कर लूँ फ्रेंड्स। देख सकते हो काम वाम तो हो गया है, पर बाल ऐसे बेकार हो गए हैं तो उसको सेट करने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ अगारो का ये हेयर ड्रायर और volumizer. और आपको जैसे कंघा करना होता है ना मतलब कॉम, वैसे ही अपने बालों में इस ड्रायर को यूज़ करना है। सिंपली ऑन करके बालों को कंघा कीजिए। कोई भी एक्स्ट्रा समय आपको लगाने की ज़रूरत नहीं है, कोई सीरम वगैरह भी लगाने की ज़रूरत नहीं है और आपके बाल इतने बढ़िया से सेट होंगे, बाउंसी हो जाएँगे और थोड़े से शाइनी भी हो जाएँगे, भले ही आपने उस दिन अपना हेड वॉश किया हो या ना हो। और मैं रेगुलरली फ्रेंड्स इसे यूज़ कर रही हूँ, काफ़ी अच्छे मुझे इससे रिजल्ट मिल रहे हैं। मैं कहीं भी जाती हूँ, सब लोग मुझसे पूछते हैं कि क्या नया हेयर कट लिया या पार्लर से रेडी होके आई हो, मतलब इतनी बढ़िया लुक इसकी आ जाती है। तो आप देखिए स्टार्ट में कैसे दिख रहे थे और अभी ये देख सकते हो। कोई भी प्रोफेशनल ट्रेलिंग की आपको ज़रूरत नहीं है, सिर्फ और सिर्फ कंघी करनी है और रेडी हो जाओगे आप कहीं भी जाने के लिए। तो अगर आपको इसे लेना है तो इसका Online purchase लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगी, आप चाहो तो चेकआउट कर सकते हो और इसे जल्दी ही घर ले आओ फ्रेंड्स, बहुत बढ़िया आपको इसके रिजल्ट मिलेंगे। और यहाँ पर मैं पहुँच चुकी हूँ फ्रेंड्स, लेकिन ना स्कूल वगैरह में ना बहुत सी चीज़ों को ना आप रिकॉर्ड नहीं कर सकते, तो मैं वो चीज़ें रिकॉर्ड नहीं कर पाई, जितना कर पाई वो सब आपके संग शेयर कर रही हूँ। और यहाँ ना उस दिन ये मान लो कि मैं दुनिया के हर कोने में, इंडिया में, इंडिया के बाहर, अलग-अलग जो हमारी फील्ड है उन सब में घूम के आई हूँ। कैसे? क्योंकि उस दिन ना स्कूल में ना साइंस एग्जीबिशन का प्रोग्राम था और थर्ड क्लास से लेकर ट्वेल्थ क्लास के बच्चों ने कुछ जो सेलेक्टेड होते हैं उन्होंने मॉडल्स बनाए थे, वर्किंग मॉडल्स, और वो इतने गजब के थे फ्रेंड्स, इतने गजब के कि मैं बता नहीं सकती। मतलब बच्चों की इमेजिनेशन, क्रिएटिविटी ना आप सोच भी नहीं सकते कि क्या थी। यहाँ पर ये देखिए छोटा सा बच्चा है जो बता रहा है कि, मतलब ये छोटी क्लास का है कि there are four season, summer, winter, spring, और इस तरीके से उसने जैसे एक्सप्लेन किया ना विद इन वन मिनट, वो बहुत ही काबिल तारीफ था। और मैं ये सोच रही हूँ अगले साल मेरा बेटा फोर्थ में आएगा तो वो भी सब ये करेगा, तो वो कैसे करेगा, मैं ये बस यही सोच के ना घबरा जाती हूँ, क्योंकि मम्मी को ना अपना बच्चा हमेशा छोटा लगता है, पर स्कूल में जाओ ना तो बच्चे अचानक से ऐसे बिहेव करते हैं कि वो कितना सब कुछ जानते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए नेचर की सैर हमें किसी ने करवाई, किसी ने वॉल्केनो की कराई, और जिसने जो भी मॉडल बनाया ना फ्रेंड्स उसका टॉपिक उसने फ्रंट में ही लगाया था। जैसे कि ये आसाम की ट्राइब को दिखा रहा है कैसे कच्चे घर होते हैं। देखिए कितने बढ़िया बैम्बू के घर बने हुए हैं। तो कुछ कुछ बच्चों का ग्रुप था जो एक मॉडल के आगे खड़ा था, तो मतलब मुझे ऐसा लगा चार पांच बच्चों ने मिलके ही बनाया होगा कोई मॉडल, और कुछ बच्चे ने कुछ किया होगा, कुछ बच्चे ने कुछ। तो कहने का मतलब है टीम वर्क। स्कूल हमें बहुत सी चीजें नई नई सिखाता है, तो उसका ये रिजल्ट है। और ये देखिए स्पेस का कुछ दिखा रहे हैं, पर यहाँ पर अर्थ इतनी तेज घूम रही थी, मून भी घूम रहा था तो मैंने बच्चों से पूछा भी कि भाई क्या ये इतनी तेज घूमता है? तो हंसने लगे कि नहीं ma'am this is a just a model आपके उसके लिए बट ऐसा नहीं है। वी आर जस्ट शोइंग कि कैसा होता होगा। ये देखिए फ़ील्ड का है ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट का है फ़ार्मिंग का है सीढ़ी नुमा जो खेती होती है, उसका ये मॉडल प्रेजेंट कर रहे हैं। और अभी तो फ्रेंड्स चंद्रयान का भी मैंने मॉडल देखा। और उस दिन मुझे और मेरे हस्बैंड को बुलाया था तो बेटा भी साथ में ही दिख रहा है, आपको दिख रहा होगा। तो ये इस तरीके से मॉडल है, अब क्लास नेक्स्ट लेवल की आ गई है तो कुछ मॉडल की जो स्टैंडर्ड है वो थोड़ी और अपग्रेड हो गई है मतलब बड़े बच्चों का हो गया है और ऐसे करते करते ट्वेल्थ तक तो फ्रेंड्स आप सोच नहीं सकते क्या क्या था। पर मेरे हस्बैंड को ऑफ़िस भी जाना था, ये सुबह सेवन थर्टी पर हम गए थे, आठ बजे का प्रोग्राम था तो कुछ जल्दी जल्दी गए थे, उनको ऑफ़िस भी जाना था तो जितना समय हमें मिला हमने देखा और बाकी फिर हम आ गए थे। तो ये देखिए वर्किंग मॉडल है, ये सारी इंडिया की स्टेट टेरिटरीज वाला मॉडल है सोशल साइंस से रिलेटेड। तो बच्चों ने बहुत ही मेहनत की और बहुत अच्छे से उसकी जो इन्फॉर्मेशन थी वो गैदर करके रखी हुई थी, जो कि वो बता भी रहे थे। ये मॉन्यूमेंट्स है फ्रेंड्स जगह जगह के अलग अलग और प्रोजेक्ट का नाम वगैरह सब लिखा हुआ है। ये देखिए जो जो मुझे सुंदर लगे ना, बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव, उनको मैंने पास से जूम करके लिया। ये देखिए अर्थ रोटेट हो रही है और ये हर स्टेज दिखा रही है। यहाँ पर फ्रेंड्स एक मॉडल था कि स्पीड ब्रेकर क्यों होने चाहिए, एक्सीडेंट से रिलेटेड था कुछ। ये चंद्रयान है फ्रेंड्स और ये वाटर से कुछ इन्होंने टर्बोलाइन वाटर टर्बो सिस्टम से कुछ बना रखा था, तो सिरिंज से वो जब इंजेक्ट करती तो पानी के थ्रू वो ऊपर जाता। ये शिवलिंग का मॉडल था कि पानी से किस तरीके से ट्री के अंदर ना पानी का सिस्टम सेट किया है कि नॉन स्टॉप शिवलिंग पर जो है जल चढ़ता रहता है। तो वो भी एक वर्किंग मॉडल के फॉर्म में मुझे बहुत अच्छा लगा, क्योंकि आप सभी जानते हो मैं शिव भक्त हूँ। और ये देखिए कितना प्यारा वोल्केनो का इफ़ेक्ट है। और इसी तरीके से बच्चों ने बहुत मेहनत की थी फ्रेंड्स इस तरीके के वर्किंग मॉडल्स को बनाने में। और क्लास का लेवल जैसे जैसे बढ़ रहा था ना, मॉडल्स का जो लेवल है ना वो भी बढ़ता जा रहा था। आप टॉपिक भी नहीं सोच सकते फ्रेंड्स, ऐसे ऐसे बनाए थे। ये देखिए ये क्लास सेवन का है, हार्ट का जो वर्किंग मॉडल है उसमें जो ब्लड है वो जाता हुआ ऑक्सीजनेटेड, डीऑक्सीजनेटेड, वो सारा सिस्टम ये गर्ल जो है वो हमें समझा रही थी कि कैसे हार्ट हमारा काम करता है, कैसे ब्लड को पंप करता है। देखने में फ्रेंड्स बहुत ही अट्रैक्टिव लग रहा था, बहुत ही अच्छा लग रहा था और इंफॉर्मेटिव लग रहा था। तो कुछ कुछ को तो मैं रुक करके समझ भी रही थी, जो मुझे बिल्कुल ही इंटरेस्टिंग लगे। और ये देखिए कितने प्यारे मॉडल्स हैं। ये वुमेन की एम्पावरमेंट के ऊपर मॉडल था कि नारी क्षेत्र में क्या-क्या कर रही है, उसके भिन्न-भिन्न रूप, हर दिशा में, हर फील्ड में नारी कैसे कंधों से कंधा मिला करके चल रही है, उसका था। तो ये मुझे बहुत ही टचिंग लगा, तो मैंने उसकी भी आ, कुछ क्लिप शूट की। ये देखिए अलग-अलग जगन्नाथ जो हमारा टेंपल है उसका ये वर्किंग मॉडल है। मुझे इसमें वर्किंग तो समझ में नहीं आई, पर लुक बहुत मतलब ओरिजिनल जैसी लग रही थी, तो वो भी बहुत सुंदर थी।
और ऐसे ही नेक्स्ट क्लास में फ्रेंड्स हम जा रहे हैं, ये स्कूल के प्रिंसिपल हैं और ये डीएनए का मॉडल है friends RNA DNA science में जो आपने पढ़ाई होगा सेवेंथ एट्थ क्लास में उसका। साथ ही ये है एक और मॉडल वाटर फिल्ट्रेशन का। और यहाँ ना मुझे एक चीज़ थोड़ी सी डिस्टर्बिंग लगी कि इतना अच्छा एग्जीबिशन का प्रोग्राम था, स्कूल को ना एक ऐसे दिन रखना चाहिए था जिस दिन फेस्टिवल ना हो या कोई ऐसा डे जो इसमें सब रिलैक्स हो और फ्री हो। जैसे ये वर्किंग डे था जिनको बुलाया था गेस्ट के लिए उनको भी अपने ऑफिसेज में जाना था, मुझे भी Diwali थी तो काम था, टीचर्स को भी काम होगा, तो बहुत मुझे लगा कि हम और आराम से इलेबोरेट करके अच्छे से देख सुन पा सकते थे, बट कोई बात नहीं, जिस समय जो प्रोग्राम फिक्स होते हैं स्कूल के भी कुछ नियम कानून होते हैं उनको वो फॉलो करने पड़ते हैं और कुछ सभी को अपने कमिटमेंट होते हैं, तो इस तरीके से था। ये देखिए आगे और अपर क्लास का ये देखिए अर्थ का मॉडल है, ये इन्होंने ऐसा मॉडल बनाया था कि ट्विस्ट करने से एक अलग चीज़ दिख रही है और दूसरी तरफ कुछ अलग चीज़ दिख रही है। तो ये सिल्क का फ्रेंड्स काम होता हुआ बच्ची बता रही है हमें कि कैसे काम होता है, क्योंकि आसाम में सिल्क की साड़ी जो है ना, मूंगा सिल्क ये सब बहुत मिलता है। ये हमारे ह्यूमन डाइजेस्टिव और हमारे जो रेस्पिरेटरी अंदर का पूरा जो सिस्टम होता है उसको लेकर के प्रोजेक्ट था। और ये ना मैंने यूट्यूब पे भी कहीं देखा है कि इसको ओपन करते जाओ, आपके सारे जो बॉडी के सिस्टम है वो दिखते जाएंगे। सबसे पहले ये देखिए यहाँ पर कुछ एक लंग्स वगैरह ये सब दिख रही है, उसके बाद उसने एक्सप्लेन करके इसको ओपन किया तो अंदर एक और सिस्टम, फिर ओपन किया फिर एक और सिस्टम। मतलब बच्चों को बहुत ही क्रिएटिवली समझाने और सिखाने के लिए अच्छा वर्किंग मॉडल था और काफ़ी अच्छे से मेरे बेटे ने भी इसे देखा। मैं काफ़ी देर यहाँ रुकी क्योंकि काफ़ी अच्छे से वो बता भी रहे थे। और इस तरीके से अगर बच्चों को पढ़ाया समझाया जाए other than mobile and TV और डिजिटल प्लेटफॉर्म के, तो ये भी बहुत ही अट्रैक्टिव और बहुत ही अपीलिंग चीज़ें होती हैं बच्चों को समझाने की। ये मेट्रो सिटी का एक प्रोजेक्ट है। इसी के साथ फ्रेंड्स बड़ी क्लासेस में रतन टाटा जी जिनकी अभी अभी स्वर्गवास हुआ है, उनके ऊपर भी श्रद्धांजलि देते हुए एक बहुत ही प्यारा सा उन्होंने कॉर्नर डेकोरेट किया था, उनको डेडिकेट किया था ये प्रोग्राम। तो ये भी मुझे बहुत अच्छा लगा। वहाँ दीप वगैरह भी उन्होंने जलवाया था, तो ये भी बहुत अच्छा लगा कि जो आजकल हमारे सराउंडिंग्स में जो चीज़ें हो रही हैं बच्चे उन पर भी ध्यान दे रहे हैं। ये रोबोटिक्स कुछ है फ्रेंड्स, तो उसका था। और यहाँ देखिए बड़ी बड़ी क्लासेस के बच्चों ने ना मेन गेट को भी बहुत ही सुंदर तरीके से डेकोरेट किया था एक केव के फॉर्म में। और अभी यहाँ मेरा मोबाइल नीचे चला गया क्योंकि वो मुझे welcome कर रही थी, आसाम का वो जो गमछा होता है वो पहना करके। और ये मेरा बेटा और हस्बैंड दिख रहे हैं, आपको दिख ही रहे होंगे। तो बस इस तरीके से फ्रेंड्स क्लासेस का लेवल अपग्रेड होता गया, प्रोग्राम चलते गए। और यहाँ पर बड़ी क्लास के कुछ बच्चों ने सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी की मूर्ति भी लगाई हुई थी, जहाँ पर फिर से दीप प्रज्वलित किया गया। तो बड़ी क्लास के बच्चों ने कुछ ऐसा एक कॉर्नर भी बना रखा था कि भाई हम यहाँ पर इनको जो है प्रोग्राम को डेडिकेट कर रहे हैं। और ये बस इस तरीके से फ्रेंड्स बहुत सारे मॉडल मैंने देखे, कुछ के वीडियो मैं शूट कर पाई क्योंकि कुछ के नहीं भी कर पाई, देखने में इतना मज़ा आ रहा था। ये फिर से देखिए बड़ी क्लास के बच्चों ने चंद्रयान बनाया था, बहुत ही बढ़िया सा इमेजिनरी इफ़ेक्ट था, लग ही नहीं रहा था कि ये कोई मॉडल है। और ये खान पान को लेकर के है, जो हमारे ट्रेडिशनल फ़ूड होते हैं अलग अलग स्टेट्स के। तो मैं आसाम में रहती हूँ तो वहीं के जो फ़ूड आइटम्स हैं वो सब रखे थे। और ऐसे ही इस तरीके से काफ़ी सारे बढ़िया बढ़िया मॉडल थे। समय ज़्यादा होता तो मैं और अच्छे से देख पाती फ्रेंड्स, लेकिन कम समय होने की वजह से बहुत ज़्यादा मैं डिटेल नहीं देख पाई, तो इसका मुझे दुख है। और इसकी जो वीडियो आएगी ना स्कूल से, वो मैं ज़रूर ध्यान से देखूँगी और बच्चों को भी दिखाऊँगी, ताकि उन्हें भी बहुत सी चीज़ें देखने और सीखने को मिले, क्योंकि अभी प्रांशु का भी आगे क्लासेस में ये सब काम मुझे आने वाला है, तो यहाँ से बहुत सारी टिप्स भी मिल जाएँगी। तो इस तरीके से फ्रेंड्स प्रोग्राम हो गया था दस बजे के करीब ख़त्म। ग्यारह बजे तक मैं तो घर आ गई थी, हस्बैंड ऑफ़िस चले गए थे और मैंने आकर के प्रॉमिस किया हुआ था कि मैं लाइव करूँगी मॉर्निंग में, क्योंकि उस दिन ना Diwali मेला भी था हमारे कैंपस में, तो वहाँ पे मुझे कुछ cupcakes वगैरह ले जाके स्टॉल्स में रखने थे। तो आप लोगों को ध्यान होगा ग्यारह बजे मैं वहाँ से आई, मैंने आपको cupcakes वगैरह बना के दिखाए, सिखाए, जो भी कुछ मैं कर पाई वहाँ पर। और उसके बाद मैं गई Diwali मेले में, जिसका ब्लॉग मैं ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ। और नेक्स्ट डे थी फ्रेंड्स Diwali. तो ये कुछ मेरे छुटे हुए ब्लॉग्स हैं जो समय के अभाव में मैं शेयर नहीं कर पाई थी, तो वो मैं आज शेयर कर रही हूँ। तो I hope आप समझ रहे होंगे इस सिचुएशन को और पसंद भी कर रहे होंगे। तो भाई वीडियो अच्छे लगते हैं, ब्लॉग्स अच्छे लगते हैं तो लाइक शेयर कर दिया करो, क्योंकि फ्रेंड्स इन सारी प्रोग्रामों के बीच में वीडियो शूट करना ना कभी कभी मुश्किल हो जाता है, आप लोग भी समझते हो। तो ये जो मैं कर पाती हूँ वो सब आपके लिए ही करती हूँ। तो बस फ्रेंड्स इस व्लॉग में तो इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में। Till then bye bye.